या डियर वीवर्स, आप सबी को मेरा प्यार बहरा नमस्कर आज और एक वीडियो के साथ आपके पास आया हूँ वीडियो का कंटेंट है कि जोटे रो। डूल रेफ्लेस्ट मैनेजमेंट टूल इनदेसेंट हैं चमूंजब रिसेर्च करते हैं, में चुछ करते हैं या बच्कों को पढ़ाते हैं तो कुछ मेट्रियल करते हैं तो क्या होता है कि आज वीडियो शेयर कर रहा हूं इसमें शेब कर सकते हैं और और य में सबकुछ वित्रोम ये कर शक्त आप साइप साइब लिटेशन बना सकते हैं करेंगे तो ऐ करेंगे तो अ यहां पहे ब्राजर घूंस करने के बाद लिए और औराएंगे जोट्यर है यह आपका परस्टे मूर्च आंसिस्टांट सब्स कर नार जाए खेंपते कर तो तो इसमें आप अर्गानेज कर सकते हैं साइट कर सकते हैं सब कुछ कर सकते हैं तो इसलिए हम इसे पहले डाउनलोड करते हैं जैसे कि मैं ब्राउजर खुला उसके बाद जोटेरो.org जोटेरो साइट पे गया और भी मैं डाउनलोड कर रहा हूं कोई भी ब्राउजर आप यूज करते हैं जैसे कि में Chrome यूज कर रहा हूं तो Chrome यूज करने की टाइम पर मैं जैसे जुठेरो लिंक करोंगा जोंटे लो किनेक्टर इस्टल करोंगा यह मेरी ब्राउजर के साथ आड हो जाएगा यहने कि जब भी मैं अपना सब्सक्राइब सकत्कि तो लिकिन आप किसे करेंग UK या मैं है यहां से तॉ है उत्रों क्रों कर दिखा रहा है यानीwo करने के पाद और एक आइकन आएगा जिसमें आप आड एक्सटेंशन देख पाँ रहे होंगे यहां पर एक्सटेंशन है यहां पर एक्सटेंशन क्लिक करेंगे तक रहें यहां पर देखेंज के लिए डानलोड करेंगे ऑप जैसे में बताया जोटे रेंजा करेंगे रबात जीन हो घँ गया है घ्च बता ही होगा जोटे तो माक्स टूफ्यक्स 40.9 MB का है एंड विदिन वान मिनिट दाउनलोड हो जाता है डिपेंड अपने इंटरनेट कनेक्शन अभी देखिए अभी यह डाउनलोड हो गोईंग्टु कंप्लीट अभी फाइल एक्स्टर्ट हो रहा है मेरा जो आपने यह करता है कि मैं यह आप को अलाव इसको इस्टलेशन के लिए अलाव करूं या नहीं तो मैं इस्टलेशन के लिए आलाव करता हूं या से रहें फिर एक आपको जो वेल्कम टू दो जो टेरो सेट आप वीजाट दिखा रहा है और यहां पे आप क्लिक नेक्स्ट टू कांटिन्यू यहां कि इस्टल लेशन शुरू करने के लिए आप यहां पे नेक्स्ट पे क्लिक किजिए जैसे आप क्लिक करेंगे जर्नरली हम लोग क्लिक करेंगे तो इंस्टलेशन शुरू हो जाएगा मैं क्लिक करते ही इस्टलेशन शुरू हो गया मैं एक्सपेट करता हूं कि यह आपके लिए बहरी इजी रहेगा आप इसको इसको डाउनलोड कर सकते हैं इस्टल कर सकते हैं अपना रिसोर्स को वेल और्गानाईज कर सकते हैं तो अभी देखें अभी इंस्टलेशन कंप्लिट हो गया यहां पे फिनिश पे क्लिक करते है इसको मैं इसको मैम इमिनेमेज करता हूं translate करने के बाद करते हैं अभी देखें डेस्टाप पे जोटे ड आएकन पर हम कुलिक करते हैं जैसे हैं यहां पर जोटेरान चाहिए यहां आएकन और अपन होिए आन्ड है और लाकेशन चाहिए लोकेशन करता है यहां पे लिए यहांपे निउव कुलेक्शन के tratar आप डिकर काया एक और बॉक्स ऑक यंण हो कपानी और उस्में करेंगे इसलिए फोलडर का नाम देदे दिया लेप साइट में एक फोल्डर क्रियेट और्स के नाम पर fe even gave me आप यहां पर आईटम आइटेम हैर सेव यहां पर क्या होगा जैसे कि हम ब्राउजर करते हैं वेबसे वेबसाइट में गभी यहां पर spend करना चाहता है तो अगर वे वागा वह का अगर में आए इस बेन कपी करें कि यहां पर डाल देता हूं तो क्या होगा वो स्वह से अपने वो उसको एक्ष्ट करके यहां पे जो टेरो हो आपको सेब कर देंगा इन फिए ज़ाप इसे वह ब्राऊजर को यानि की वेबसाइट को ना जाते हुए आप यहीं पर आपका खुद का लाइब्रेरी बना लिए वहाँ पर असेस कर सकते हैं तो अभी फर एक्जांपल में आपको दिखा रहा हूँ आप कैसे करेंगे यहां पर ब्राउजर खोलते हैं तो अबना उजल खोलने के बार कि इनफोनेसर यहां कोई भी अर्टिकल यहां पर देख्याएm पर लिए हां और यह बुक का इज बुक का हो या जानल का डियो हो तो यहँंपपर क्या करना है आपको को यह समुल जाल के लिए जाषे से लिए सब्लाशन नमबर यूण कर लिए लिए doi link लिंग को copy कर लीजिए यह हो गया Cup अभी ही जोटे रोखोल दीजिए जहाँ पर थे पहले तो यह हो गया आइडेनिफायर यहां पर जैसे आइदेनिफायर क्लीक करेंगे तो यहां पर आपको option मैंगे कि आपको doi entry करेंगे या isbin entry करेंगे क्या करेंगे तो मैं doi ले चुगा हूं यहां पर प्रेस्ट किया प्रेस्ट करने के बाद आप एंटर देदीजिए जैसे इंटर देखेंगे देखेंगा ओजो सोर्स फाइल है वहां से एक्सट्राट करके यहां पर आपके फोल्डर जो बनाये थे आप इसके नाम पर ओफोल्डर पर आपने सेड़् हो जाएगा लिए यह अब यह अब आपके फोल्डर में यह अब कभी इसे आक्सेस कर सकते हैं और किसी के साथ भी शेयर कर सकते हैं तो दोबर आपको वेब वीडिट करने की ज़रोत नहीं है यही पर आपना खुद का लाइडरी बना के अक्सेस कर सकते हैं यह हो गया आपका आइदेंटिफियर और एक मोड़ ए है कि जैसे कि आप मानूँवल vor entry कर सकतें वक्त कर सकतें यहां लिए जी करूंपल मैं ले रहों इन्फर्माचा यहां पर मैं टाइप किया इंफर्मेशन लेकिन मैं बाखी के फील्ड जैसे कि अथर आश्ट्राइट पॉब्लिकेशन भॉले में यह सब एंट्री नहीं कर रहा हूं आपको सिफ दिखाने के लिए मैं यह कर रहा हूं तो आप जब भी एंट्री करेंगे डीटेल फील्ड एं अब जब भी इंपूट देंगे पूरा जितने भी फील्ड है मैक्सिमम फील्ड फील्ड करने के लिए कोशिज किजिएगा और नो निट्टु सेफ यहां पर सेफ नहीं आप सोच रहे होंगे सेफ करने की ज़रूत नहीं है एंटर देने के पाद यहां पर सिफ यह बॉक्स अब सेफ कर सकते हैं और मानुल एंट्रीव कर सकते हैं अनदर फिंग आप कहीं पर सी ड्राइव या द्राइव या डेस्टॉप कहीं पर कुछ डाटा रखें तो क्या करेंगे और एक्जाम्पल मैं आप डेस्टॉप में एक आर्टिकल रखा हूं फोल्डर बना के तो मैं करता हूं जैसे में फोल्डर को ऊपन करूंगा यहां पर देखे इसको ट्राइज और ड्रॉप ऑफ्शन भी है आप यसे आप यसे एसे ट्राइजिए और यहां पर ड्राक करके यहां पर ड्रॉप कर देजिए जैसे आप ड्रॉप कर देंगे देखेंगे आपका जो कहीं से भी आप अर्टिकल जो है उसको यहां पर ड्रॉप करेंगे अब यहां पर देखेंगे किसी भी लोकेशन में रखें तो मैं जैसे डेक्टर पर रखा था ऐसे आप जो आप जो लाइबरी बनाएं जो फोल्डर बनाएं उसमें आप सेव कर सकते देखिए अब भी मैं थूआइटिंट फैर बताया मानुल एंट्री बताया और कैसे आप ड ट्रीट ब्रेट हो गया है आप सारे पॉब्लिकेशन हो सब्सक्राइब कर सकते इन फिचर अब कभी वी से रिट्रीड कर सकते हैं कुछ भी कर सकते तो अभी इसे कमें आपको पता है जो तेरो साइट में कैसे जाना आप डाउडोड कैसे करना करेंगे और आइडेंटिफार को कैसे यूज करेंगे मानवल एंट्री कैसे करेंगे यह सुब पाद आप देखेंगे तो यहां पर मैं जो ओपन करके हां और एक बात है कि जो अप्लिकेशन है इसे बॉन्द मत किजिए अगर बॉन्द करेंगे तो हो सकता है कि कि आपका साइटेशन और विब्लोराफिक काम ना करें तो इसलिए आप जोटेरो आइकन को ऊपन रखिएगा और उसके बाद हम चलते हैं वार के तरफ तो मैं के वार्ड फाइल उपन करता हूं कि ओपन करने के बाद यहां पर हो गया आपका ब्लांक डॉकुमेंट जैसे ब्लांक डॉकुमेंट हो गया आप देखेंगे वार्ड खोलते हैं उसके उपर जैसे फाइल हो में इंसर्ट वगरा उसी लाइन पर देखेंगे एक जोटेरों का अप्शन भी है लेकिन इस्टले आप कर सकते हैं कभी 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 क्या होता है कि पॉब्लिक्डेशन के लिए हम जो भी देते हैं रेफ्रेंच बिब्लॉडाफी देते हैं उस टाइम पहले से इंपूट देते ही वह वही फर्माट में वीपूट आपने आप बन जाएगा और आपको कोई दिक्कत नहीं होगा और एक्जंबल आप कैसे करेंगे ठीक है तो यहां पर देखें यहां पर मैं information इन्फरमेशन नीट रेपर के एक लेल्या मैंने इन्फरमेशन नीट पेपर है अभी गेंचे अभी यहां पर मैं जिसे में अर्ट्स अंड एडिट साइटेशन पर क्लिक किया मैं बता हुए पहले से बता था कि जो भी और फर्माट करेंगे करेंगे तब यापको डिफ्रेंट काइंट्स ओफ फर्माट दिखायगा यहां जासे कि अमेरिकन केमिकल सोचाइटी अमेरिकन मेडिकल आसेशोचन 1911 इलेबंगे अमेरिकन पॉलिटीकल साइसेशन तो फर एक्जाम्पल हम अमेरिकन मेडिकल असेशन ले लेते हैं यहां पर क्लिक करते हैं देन ओके हो गया तो अभी क्या करना है अभी हम लोग जो फोल्डर पर जो आर्टिकिल लिये थे वो आर्टिकिल का नाम यहां पर टाइप करेंगे अभी देखिए अभी इन्फर्शन नीड पेपर हो गया यहां पर साइटेशन जैसे कि वन दिखा रहा है अभी हम क्या करेंगे जैसे आप साइटेशन फर्माट देदी यहां पर एंट्री हो गया उसके बाद आप इसे रेफरेंस के लिए यूज कर सकते हैं अभी आपकर रेफ्रेंस हो गया उसके बाद आप यहां पर आड़ेट बिलोराफी एंटर दीजे जैसे आप अड़ेट बिलोराफी एंट्रीस देंगे आपका जो आकील जो फोल्दर पे रखे थे ौड़ नंबर आन्य कि वहां पर जो आतृक्िल लिये थे हम यहां पर जो सआइटेश इस टाइंबर में आपको रेफरेंश के लिए बीप्लोड़ाफी ओव मेंटेन्स करके दे देढे अधिन आशन तो क्या है कि हमें दिमाग इतना लडाने की ज़रोद नहीं एक हमें फर्माट चूज़ करना है अड हमारे फोल्डर है फॉल्डर में सीरीली वान टू फ्रीक्स करके आर्टिकल है उसे सेव करना है और आर्टिकल जो सीलीट करेंगे जब आर्ट करेंगे साइटेशन के लिए उसमें पेपर 1, पेपर 2, पेपर 3 जब आड़ करते जाएंगे करने के बाद जैसे हम बिब्लोराफी के लिए जाएंगे रेफरेंस देखे मैं जैसे आपको एक पेपर करके दिखाया इनफर्शन एड़ वान पेपर और वहां पे जो पेपर था मैरे फोल फर्माट में जो अमेरिकन असेशन किया था मेडिकल असेशन के जो 11 एडिशन का अफिलेट किया था उसी फर्माट में वह आपने इनफर्ट दे जाता है यानि कि अभी देखिए अभी यह वीजिवल हो गया तो अभी जो मैं यह जो वीडियो में आप लोगों को साथ मेरा इसे जो एक्स्ट सेयर किया कि जो तेरह हमें कैसे हैल्फ कर सकता है आप भी मैं समझता हूं कि आप इसे डाउनलोड कर पाएंगे इस्ट्रेल कर पाएंगे एड जो फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं जा ना थुब आइडेंटिफेर वीब से कोई भी डाटा लेके आप अपने जो फोल्डर है उसमें सेव कर सकते हैं और और गानाइज कर सकते हैं कर सकते हैं डाटा सेयर कर सकते हैं साइटेशन कर सकते हैं एंद बीबलोग्राफी रेफेंशी बीबलोग्राफी भी कर सकते हैं तो अभी इनके यह बोलना चाहूंगा अगर कुछ भी कभी भी आपको दिक्कत होता है तो मुझे कंटाट करने के लिए मत भूलिएगा आप्टर आल आज का वीडियो इंपे खत्म करता हूं आसा करता हूं वीडियो आपको पसंद आएगा इन फ्यूचर अगर कभी भी ज़रूत परता है तो मुझे कंटाट करने के लिए मत भूलिएगा आपना जो रेकमेंडेशन और आपना जो कमेंट आपना जो फीडबेक आप्टर ओल मेरे चानल को सब्सक्राइब करने के लिए मत भूलिएगा क्योंकि मैं जो भी वीडियो डालता हूं सारे एकाडेमिसियन को वीडियो देखना ज़रूरी है ठीक है तो इसी के साथ में आज का वीडियो खतम करता हूं आशा करता हूं आपको यह मेरा जो यह जो टे रेकमेंडेशन पसंद आएगा इसी के साथ में यह वीडियो समत करता हूं मजे वीड़ाई दीजिए नमस्कार